हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। और जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, आज हम ceat tyres limited company के जो प्रीवियस टाइम में जो उनके Mechanical या उसके allied branches को लेकर के जो interview हुए हैं, उनके HR और Technical interview में जो questions प्रीवियस टाइम में पूछे गए हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। उसके साथ साथ जो जो Selection Criteria रहा है प्रीवियस टाइम में उसके बारे में आज हम वीडियो में डिस्कस करेंगे। और आज की वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम बोलना चाहेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को आप लाइक करें और अपने फ्रेंड सर्कल्स में वीडियोस को शेयर करें, जिससे कि उनको भी जो है जो कंपनीज़ को लेकर के और सब्जेक्टिव नॉलेज को लेकर के और आपका गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन को लेकर के उनको भी जो है वीडियोस मिलते रहें और आप सभी जो अपने एग्ज़ाम की, ऑन कैंपस की, ऑफ कैंपस की प्लेसमेंट की जो प्रिपरेशन है उसको अच्छे से जो आप कर सकें। तो स्टूडेंट्स, आज हम जो है ceat tyres limited company का जो Technical interview रहा है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और उसको डिस्कस करने से पहले हम सबसे पहले जो है हम डिस्कस करेंगे उसका जो Selection Criteria है उसको लेकर के जो है हम बात करेंगे। अगर Selection Criteria की बात की जाए तो स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि सबसे पहला जो प्रोसेस रहा है ऑन कैंपस। अगर हम ऑन कैंपस की बात करें तो ऑन कैंपस में जो सबसे पहला जो राउंड है वो आपका रिटन टेस्ट, जो कि एक तरीके से एलिमिनेशन राउंड है। इसमें आपका Technical और नॉन Technical दोनों रहता है रिटन टेस्ट के अंदर, ठीक है। और इससे पहले का एक क्राइटेरिया और रहता है ऑन कैंपस में, लेकिन उसको हम राउंड्स में काउंट नहीं कर रहे हैं। लेकिन कंपनीज जब ऑन कैंपस के लिए आती हैं कॉलेज में या अपने यहाँ पर जो है या फिर ऑनलाइन कैंपस का जो है ऑनलाइन टेस्ट या सीबीटी टेस्ट वो कंडक्ट करते हैं, तो उसमें एक क्राइटेरिया कंपनी पहले ही जो है कॉलेज को भेजती है। जैसे कि आपके अगर कॉलेज के टीपीओ हैं तो वो लिस्ट भेजते हैं कि हमारे कॉलेज से आप बच्चों को ले सकते हैं, और कंपनीज को लगता है कि उनको ऑन कैंपस की रिक्वायरमेंट है, उनको रिक्रूटमेंट करना है, तो फिर वो जो आपके कॉलेज के टीपीओ हैं तो उनको जो है आगे का प्रोसेस फॉरवर्ड करते हैं कि हमको जो है ये परसेंटेज बच्चों की होनी चाहिए, ये हाइट है, ये वेट है, इतना होना चाहिए। अगर हाइट और वेट में भी कोई गड़बड़ होता है तो आप वेट में एक बार को थोड़ा कर लेते हैं कि भाई अगर वेट थोड़ा बहुत कम है तो उसको आप जो है थोड़ा सा अपने खाने पीने पे ध्यान दें जिससे कि आपका वेट वो हो जाए। और हाइट का तो उनका ही एक रेशो फिक्स रहता है, तो वो रेशो आपका होना चाहिए, ठीक है ना। और वेट को लेकर भी है, अगर वेट का हल्का माइक्रोन माइनर रहता है तो कोई दिक्कत नहीं, अगर वेट बहुत ज़्यादा अगर कम है तो मिनिमम फिफ्टी के जी तो होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये एक फिक्स है वेट को लेकर। हाइट का भी I think one fifty three one sixty centimetre के अराउंड रहता है, तो उतनी हाइट आपकी होनी चाहिए।
ठीक है। तो ये दो तीन क्राइटेरिया हैं कंपनी के जो है आपका स्टार्टिंग में रहते हैं रिटन टेस्ट से पहले कि अगर आपका जो है परसेंटेज का जो क्राइटेरिया उन्होंने रखा है अगर वो आपका फुलफिल है, ठीक है, और हाइट एंड वेट, आपकी हाइट का, ठीक है, और आपका वेट का जो क्राइटेरिया है कंपनी का अगर वो फिक्स है, जहाँ वेट में आपका जो मिनिमम है फिफ्टी के जी तो होना चाहिए, और हाइट का जहाँ तक I think one fifty three to one sixty के बीच में है कि मिनिमम जब आपका वन फिफ्टी थ्री और या फिर वन सिक्सटी के बीच में आपका रहना चाहिए हाइट का। तो ओ, ये दो क्राइटेरिया हैं। तो हो सकता है कभी जो है वन फिफ्टी थ्री का क्राइटेरिया फिक्स होता हो, वन सिक्सटी सेंटीमीटर का क्राइटेरिया फिक्स होता हो कि हाइट जो है मतलब आपका रहना चाहिए, हाइट का भी क्राइटेरिया रहता है उनका। तो I think one fifty two one fifty three ऐसा है। तो ये तीन चीज़ें स्टार्टिंग कंपनी में ही सबसे पहले रखते हैं रिटन टेस्ट से पहले, ठीक है ना। रिटन टेस्ट से पहले जो है आपका जो है एक तो जो परसेंटेज क्राइटेरिया कंपनी ने रखा है ऑन कैंपस के लिए वो आपका फुलफिल होना चाहिए, ठीक है ना। और दूसरा जो है आपका हाइट का जो क्राइटेरिया है वो कंपनी चेंज भी कर सकती है, उनका अपना सिलेक्शन प्रोसीजर Selection Criteria है। और वेट का जो है मिनिमम जो है फिफ्टी के जी तो आपका होना चाहिए। अगर इससे कम वेट अगर आपका रहता है तो उस केस में जो है फिर कंपनी फिर आपको कंसिडर नहीं करती है, ठीक है ना। तो ये तीन पैरामीटर है। परसेंटेज का जो पैरामीटर है ये डिपेंड करता है कंपनी का कि वो कितना रखना, sixty, sixty five, seventy five जो भी उनका क्राइटेरिया है वो उसमें रख सकते हैं। डिपेंड करता है कि जहाँ वो कैंपस के लिए जा रहे हैं वहाँ पर जो है उनको कितनी रिक्वायरमेंट है और उस हिसाब से कितने बच्चे वहाँ पर उनको मिल रहे हैं ज़रूरत से ज़्यादा, और उनके लिए वो क्या क्या प्रोसेस फॉलो करना चाहते हैं। तो वहाँ पर जो एक परसेंटेज क्राइटेरिया वो फिक्स कर लेते हैं, सिक्सटी, सिक्सटी फाइव, सेवेंटी जो भी है, ये फिक्स नहीं है। तो ये डिपेंड करता है कंपनी का कि वो किस हिसाब से सिलेक्शन में जो है परसेंटेज का क्राइटेरिया क्या रखना चाहती है स्टार्टिंग में। जब ये तीनों क्राइटेरिया फुलफिल हो जाते हैं कैंडिडेट के, तो उसके बाद जो नेक्स्ट प्रोसेस है फिर वो जाता है आपका रिटन टेस्ट की तरफ, ठीक है। तो उसमें जो है फिर रिटन टेस्ट होता है और रिटन टेस्ट में आपका जो Technical और नॉन Technical दोनों रहेगा, Technical भी होगा प्लस आपका नॉन Technical भी होगा, ठीक है। और राउंड वन क्लियर होगा तो उसके साथ साथ जो फिर एक साइकोमेट्रिक टेस्ट, और साइकोमेट्रिक टेस्ट के बारे में मैं पहले ही अपने यूट्यूब चैनल पे एक वीडियो पोस्ट कर चुका हूँ। अगर आप मेरी प्रीवियस वीडियो देखेंगे तो उसमें मैंने जो है सेकंड लास्ट वीडियो जो है मैंने साइकोमेट्रिक टेस्ट के ऊपर ही बनाई थी कि साइकोमेट्रिक टेस्ट क्या होता है, उसमें कौन-कौन से टेस्ट होते हैं, पर्सनैलिटी को लेकर, इंटेलिजेंस की इंटेलिजेंसी को लेकर के, और आपका जो है जो एप्टीट्यूड स्किल को लेकर के। तो अगर आपने उस वीडियो को देखना तो आप उस वीडियो को देख सकते हो। उस वीडियो का जो लिंक है मैं ऊपर आई बटन में आपको वो दे दूंगा, आप यहाँ से जाके देख सकते हैं। या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर भी जो है आपको साइकोमेट्रिक टेस्ट वाला जो वीडियो है उसका लिंक आपको मिल जाएगा। आप जा कर के इस वीडियो को देख सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को आप बेटर कर सकते हैं। तो पहला जो राउंड है आपका रिटन टेस्ट का, जो बच्चे उसको क्वालिफाई कर लेंगे वो सेकंड राउंड के लिए चले जाएंगे।
एक एलिमिनेशन राउंड है। और साइकोमेट्रिक टेस्ट में जो है जो बच्चे उसको क्लियर कर लेंगे, फिर वो आपका जो नेक्स्ट राउंड आपका जो ग्रुप डिस्कशन है, ग्रुप डिस्कशन के लिए बच्चे जो है वहाँ पर नेक्स्ट राउंड के लिए चले जाएंगे, ठीक है ना। और जीडी के ऊपर भी जो है आपको ऑलरेडी हम अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो पोस्ट कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक देखा नहीं जीडी क्या होता है, कैसे होता है, जीडी के अंदर कौन-कौन से टाइप्स होते हैं और जीडीज़ में जो इंटरव्यूअर होते हैं वो कैंडिडेट्स में किन किन पॉइंट्स को लेकर के जो है सिलेक्शन करते हैं कैंडिडेट का, तो अगर आपने उस वीडियो को भी देखना है तो उस वीडियो का जो लिंक है वो पर आपको आई बटन पे दिखाई दे रहा होगा, या फिर आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर भी जो आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप जाकर वहाँ से भी देख सकते हैं। ओके, तो जीडी होने के बाद जो है जीडी भी जो है आपका एलिमिनेशन राउंड है, तो जो बच्चे जीडी वाला राउंड के लिए ये भी आपका एलिमिनेशन राउंड है, ठीक है ना। तो जो बच्चे जीडी में सेलेक्ट होंगे फिर वो आपका नेक्स्ट आपका Technical राउंड के लिए जाएंगे, और Technical में जो बच्चे सेलेक्ट होंगे फिर वो आपका जो है वो आपका HR राउंड के लिए जाएंगे। तो हालांकि Technical राउंड में जो बच्चे सेलेक्ट हो जाते हैं मैक्सिमम फिर वही बच्चे HR राउंड तक जाते हैं, उनका फाइनल सिलेक्शन हो जाता है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर Technical में 10 बच्चे सेलेक्ट हुए तो HR में जाकर के 8 बच्चे सेलेक्ट हो पाते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि वहाँ पर किन पॉइंट्स को लेकर के जो है सिलेक्शन किया गया HR राउंड में। तो आपका मतलब कि मैक्सिमम क्राइटेरिया ये होता है कि जो बच्चे Technical में सेलेक्ट हो जाते हैं फिर वो HR में सेलेक्ट रहते ही हैं 90%, ठीक है। तो ये प्रॉपर Selection Criteria है आपका अगर आ, आपका ऑन कैंपस प्लेसमेंट अगर आपका हो रहा है, ठीक है ना। लेकिन अगर हम ऑफ कैंपस प्लेसमेंट की अगर बात करें तो ऑफ कैंपस प्लेसमेंट में अगर आप जाते हैं तो ऑफ कैंपस प्लेसमेंट में एक तो आप जब आपका आया तो आप किसी वेबसाइट के थ्रू अप्लाई करेंगे, या फिर जैसे नौकरी डॉट कॉम हो गया आपका, या टाइम जॉब डॉट कॉम हो गया, या और भी दुनिया भर की साइट से वहाँ से अप्लाई करते हैं, या फिर आप कोई कंपनी का जो करियर का पेज है उस पर जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपने कंसल्टेंसी के थ्रू अप्लाई किया हुआ है। तो उस केस में क्या कि कंपनी को अगर ऑन कैंपस नहीं जा रहा है और उनको ऑफ कैंपस में ही काफ़ी सारे कैंडिडेट्स अगर उनको मिल रहे हैं, ठीक है ना, काफ़ी सारे कैंडिडेट्स अगर उनको मिल रहे हैं, जो भी उनका लगता है कि हमारा Selection Criteria अगर स्टार्टिंग में परसेंटेज 60% होनी चाहिए और उनको जो है 65 प्लस या 60 से अबव प्लस वाले जो बच्चे काफ़ी सारे मिल रहे हैं ऑफ कैंपस में, तो कंपनी क्या करती है वहाँ पर फिर वो जो है अपने यहाँ जो है आपका जैसे आपका किसी नौकरी डॉट कॉम के थ्रू जो बच्चों ने अप्लाई किया, या फिर टाइम जॉब्स डॉट कॉम या फिर दूसरी किसी वेबसाइट के थ्रू बच्चों ने अप्लाई किया हुआ है, या फिर आपका जो है करियर पेज पे कंपनी के वहाँ से अप्लाई किया है और आपका जो कंसल्टेंसी के थ्रू बच्चे गए हुए, तो कंपनी क्या करती है फिर उसमें तीनों जगह के जो बच्चे होते हैं उनको मर्ज कर लेती है, ठीक है ना, एक प्लेट एक जगह उनको मर्ज कर लेती है और मर्ज करने के बाद जो है फिर आ, उनको जो है फिर इसी प्रोसेस को फॉलो करती है कंपनी, क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट ज़्यादा हो गए, अब उनके पास जो है नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हो गए, अब वहाँ पर जो है कंपनी फिर जो है इसी प्रोसेस को फॉलो कर करके जो है वहाँ पर जो जितनी उनको रिक्वायरमेंट है तो उसमें से क्रीम जो है स्टूडेंट्स, जो क्रीम कैंडिडेट्स हैं उनको जो है वो सिलेक्ट कर लेती है और फिर उनका वो ऑफ कैंपस प्लेसमेंट हो जाता है।
Second, third off campus placement में क्या है कि अगर आपका सपोज जो है आपने अप्लाई किया या कि किसी कैंडिडेट ने अप्लाई किया किसी वेबसाइट के थ्रू या इनके करियर के पेज पे, और उसमें दो चार बच्चे जो हैं लगता है कि उनको एक आध रिक्वायरमेंट है या दो तीन की रिक्वायरमेंट है, तो उस केस में क्या है फिर वो इंडिविजुअल भी बुला लेते हैं। अब उसमें क्या करेंगे, वो रिटर्न टेस्ट ले लेंगे, आपका साइकोमेट्रिक टेस्ट ले लेंगे, जीडी शायद एक बार को फिर ना लें, फिर ऑप्शनल में चला जाता है, Technical और आपका एचआर राउंड उस केस में होगा, ठीक है ना, अगर इंडिविजुअल बुलाते हैं वो। लेकिन अगर उनको लगता है कि काफ़ी सारे कैंडिडेट्स उनको जो है ऑफ कैंपस में भी मिल रहे हैं और वहाँ पर जो आपका वेबसाइट्स के थ्रू हैं, उनके करियर के पेज के थ्रू हैं, कंसल्टेंसी के थ्रू हैं, तो सबको मर्ज करके कंपनी जो फिर इसी प्रोसेस को फॉलो कर लेती है Selection Criteria में, ठीक है। और अब अगर बात करें एक्सपीरियंस वाले कैंडिडेट्स की, तो एक्सपीरियंस वाले जो कैंडिडेट्स होते हैं ऑफ कैंपस में, उनका जो है जो रिटन टेस्ट वाला और जो साइकोमेट्रिक और जीडी वाला जो राउंड है, ये तीन राउंड तो उनके नहीं होते हैं। उनका जो मेन होता है उनके एक्सपीरियंस के बिहाफ पे उनका Technical, और Technical भी उनका जो है दो तरह के होता है, एक होता है आपका एक Technical interview होगा, दूसरा सीनियर लेवल पे एक उनका interview होता है एक्सपीरियंस, एक एक्सपीरियंस के बिहाफ पे होता है उनका, एक उनका जो सीनियर्स के साथ जो होता है Technical interview वो होगा, और फिर उनका जो फाइनल फिर एक HR interview होता है। मतलब उनके केस में जो एक्सपीरियंस वाले कैंडिडेट हैं उनके एटलीस्ट टू Technical interview होते हैं, एक उनका जो है एक्सपीरियंस के बिहाफ पे होता है, दूसरा जो उनका जो जो कंपनी में उनका जो प्रोफाइल रहा है उसके उसको लेके होता है, और जो कि एच आर जो उनके इलेक्ट्रिक जो जो जिस फील्ड में उनका है, जैसे Mechanical मगर Mechanical के एक्सपर्ट्स के साथ होता है, एक उनका Technical राउंड होता है, दूसरा एक्सपर्ट्स के साथ उनका होता है राउंड, और थर्ड फिर उनका जो है HR interview उनका होता है। कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो ये प्रॉपर Selection Criteria मैंने आपको बता दिया ऑन कैंपस में और ऑफ कैंपस में जो अलग अलग जो कंडीशंस हैं उनमें रह करके, और एक्सपीरियंस के भी पे भी जो है मैंने आपको बता दिया, इस तरीके से जो है Selection Criteria जो रहता है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं आपका जो है Technical में प्रीवियस टाइम्स में जो है क्या क्या क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, किन किन टॉपिक्स पे क्वेश्चंस हुए हैं, तो अब उनको थोड़ा हम देख लेते हैं। तो Technical interview में अगर देखें तो सबसे पहला तो question tell me about yourself ये रहता है, क्योंकि first time job seeker candidate जो है interview के सामने होता है तो फर्स्ट इंप्रेशन यही होता है कि tell me about yourself, तो आपको अपने नाम से वहाँ स्टार्ट करना है, अपने स्कूलिंग जो आपकी जहाँ से आपने की है और जो परसेंटेज आपकी वहाँ का बताएंगे, उसके बाद जो अपना ग्रेजुएशन का आपको बताना है परसेंटेज का, बस, ठीक है, आपको वहाँ पर इतना बताना है। सेकंड जो क्वेश्चन पूछा गया types of bearing and its application, तो बियरिंग वाला जो टॉपिक है उसमें से क्वेश्चन पुट अप हुए हैं कि जो बियरिंग जो कितने टाइप्स की होती हैं और बियरिंग्स जो है आप जब उनके टाइप्स बताएंगे तो उनकी एप्लीकेशंस क्या क्या हैं वो पता होनी चाहिए। तो इस टाइप का क्वेश्चन जो है, या फिर कह सकते हैं इस टॉपिक में से जो है क्वेश्चन जो है प्रीवियस टाइम में जो है पूछे जा चुका है।
And third is what is gear. Gear किसे कहते हैं, डिफाइन गियर। गियर को डिफाइन करना है, तो गियर की जो परिभाषा क्या है वो परिभाषा, वो डेफिनेशन जो है पूछी गई है। तो यहाँ पर सिर्फ गियर को डिफाइन करने के लिए बोला। तो गियर वाला टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, तो गियर के टॉपिक को भी आपको अच्छे से पढ़ना चाहिए क्योंकि प्रीवियस टाइम में गियर के टॉपिक से भी जो क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। And what are the types of gear, gear कितने टाइप्स के होते हैं, तो नंबर ऑफ टाइप्स गियर जो यहाँ पर बताने हैं, ठीक है। एंड अगला क्वेश्चन जो है जो पूछा है व्हाट इज़ पंप, तो यहाँ पर जो है पंप को डिफाइन करना है और साथ में उसकी क्लासिफिकेशन, मतलब टाइप्स ऑफ पंप। तो पंप की जो है क्लासिफिकेशन और टाइप्स ऑफ पंप जो है फिर क्लासिफिकेशन जो है वो यहाँ पर पूछी गई। तो यहाँ पंप को डिफाइन करना है और उसकी क्लासिफिकेशन जो है टाइप्स ऑफ पंप जो है वो बताने हैं, ठीक है। And next question what is lean manufacturing. Lean manufacturing जो है आ, किसे कहते हैं या लीन मैन्युफैक्चरिंग क्या होती है, तो यहाँ पर लीन मैन्युफैक्चरिंग को जो है डिफाइन करने के लिए पूछा जा चुका है। और इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कपलिंग से पूछा गया है, आपका कपलिंग से क्वेश्चन पुटअप हुआ है और उसमें पूछा है कि कपलिंग क्या होती है और कपलिंग की जो क्लासिफिकेशन है वो क्या है या फिर टाइप्स ऑफ कपलिंग जो है वो क्या है, ठीक है ना, टाइप्स पूछी गई है। तो या तो टाइप्स ऑफ कह लीजिए क्लासिफिकेशन कह लीजिए। तो कपलिंग क्या होती है क्लासिफिकेशन पूछे तो डिफाइन करना है। Next question what are the types of lubricating oil. जो ऑयल्स हैं उनके बारे में अभी आपको अच्छे पढ़, जितने भी लुब्रिकेटिंग ऑयल्स हैं उनके बारे में भी अच्छे से पढ़ के आपको जाना चाहिए, क्योंकि प्रीवियस टाइम में जो है लुब्रिकेटिंग ऑयल को लेके भी जो है क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। जैसे आपका लुब्रिकेटिंग ऑयल क्या होता है, उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या क्या होती हैं, ठीक है ना, और टाइप्स ऑफ लुब्रिकेटिंग ऑयल्स क्या है जो कि यहाँ पूछा गया है। तो यहाँ पर आपको जो खाली लुब्रिकेटिंग ऑयल की टाइप्स बतानी है। And next question what do you know about the man power management. तो आपका मैनेजमेंट से क्वेश्चन लिया है कि जो मैन पावर मैनेजमेंट है वो क्या होती है, उसको डिफाइन करना है। तो मैन पावर मैनेजमेंट को जो है यहाँ पर डिफाइन करके बताना है आपको। And next question what is industrial losses. जो इंडस्ट्रियल लॉसेस हैं वो क्या क्या होते हैं या इंडस्ट्रियल लॉसेस किसे कहते हैं, डिफाइन करना है। इंडस्ट्रियल लॉस को पहले डिफाइन करना है एंड एक्सप्लेन इट. उसके बाद जो उसके बारे में बताना है कि लॉसेस जो हैं किस कि क्यों होते हैं, किस किस कारण से होते हैं, तो एक्सप्लेन करना है लॉसेस को। तो इंडस्ट्रियल लॉसेस पहले क्या होता है ये डिफाइन एंड देन एक्सप्लेन, ये क्वेश्चन पूछा गया last time. And what is inventory, inventory से आप क्या समझते हैं, तो ये क्वेश्चन जो पूछा गया है तो आपको डिफाइन करना है इसमें इन्वेंट्री को, उसकी परिभाषा बतानी है और कोई एग्जांपल देके समझाना चाहे तो वो भी आप समझा सकते हैं। तो ये क्वेश्चन लास्ट टाइम जो है प्रीवियस टाइम्स में पूछा जा चुका है। And next question what is the size of bolt for any size of drill bit and hole. तो जो बोल्ट का साइज़ जो है क्या होना चाहिए कि अगर किसी भी साइज़ की कोई ड्रिल बिट है या फिर को होल है तो उसके अकॉर्डिंग जो है आपका जो बोल्ट का जो साइज़ है वो क्या होना चाहिए। तो ये क्वेश्चन जो है पूछा जा चुका है प्रीवियस टाइम में।
तो ये ए, कुछ क्वेश्चन थे जो कि मैंने आपके सामने रखे हैं, जो कि Technical में जो है प्रीवियस टाइम्स में जो है पूछी जा चुकी हैं आपका ceat tyres limited company में। अब हम बात कर लेते हैं कि HR राउंड में जो है किस किस टाइप के क्वेश्चन जो हैं पुटअप हो चुके हैं प्रीवियस टाइम्स में। तो पहला question, tell me about yourself, यहाँ पर आपको डिटेल में बताना है अपना नाम, अपने नाम का मीनिंग, अपनी स्कूलिंग, स्कूलिंग एक्टिविटीज़, अपना जो भी आपने ग्रेजुएशन किया है, Btech किया है तो उसकी परसेंटेज वगैरह, वो सब आपको डिटेल में थोड़ा यहाँ पर बताना है। And next question, tell me about your family background. ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि अपनी फैमिली बैकग्राउंड के बारे में बताएँ, क्योंकि जो इंटरव्यूअर हैं वो देखना चाहते हैं कि फैमिली जो है कैंडिडेट की वो किस तरह की फैमिली है, किस फैमिली से बिलोंग करते हैं, कितना एजुकेशन है घर में, मदर फादर क्या करते हैं, तो वो सब आपको अपना फैमिली ग्राउंड में जानने के लिए पूछते हैं कि आपके फैमिली ग्राउंड में क्या, फैमिली बैकग्राउंड में जो है कौन-कौन है, तो आपको बताना है। जैसे आपके फादर हैं उनका नाम, वो क्या करते हैं, ऑक्यूपेशन वगैरह क्या है, मदर के बारे में, मदर जॉब करती हैं, मदर जो है या फिर हाउस वाइफ हैं, आपके ब्रदर सिस्टर हैं वो क्या कर रहे हैं, स्कूल में हैं, जो भी हैं, तो आप जो है वहाँ पर आपको फैमिली बैकग्राउंड को एक्सप्लेन करके बताना है उनको। And what's your strength to your work, work को लेकर के आपकी स्ट्रेंथ क्या है, तो वहाँ आपको जो एक पॉजिटिव और एक अच्छा सा रिस्पॉन्स आपको उनको देना है। And if I give you opportunity so what would you do in my company, तो पूछ लिया कि अगर मैं आपको जो है इंटरव्यूअर ने पूछा एक क्वेश्चन कि मैं आपको अपॉर्चुनिटी देता हूँ, ठीक है, आप हमारी कंपनी में हैं, अब आप बताइए कि आप हमारी कंपनी में जो है क्या करोगे, so what would you do in my company, तो आपको जो एक पॉजिटिव सा और अच्छा सा एक रेस्पॉन्स वहाँ पर देना है, ठीक है ना। And next question, how to handle the man power in critical situations. तो आप जो है अगर आपके अंडर में मैन पावर काम करेगी तो जो क्रिटिकल सिचुएशन कोई अगर आती है तो उस केस में आप मैन पावर को कैसे हैंडल करोगे, तो ये क्वेश्चन जो है प्रीवियस टाइम में पूछा जा चुका है। And next question, general question ask about rubber technology. तो क्योंकि टायर कंपनी है तो रबड़ का है सारा वहाँ पर काम, तो रबड़ टेक्नोलॉजी के बारे में ज़रूर अच्छे से आप पढ़ के जाएँ। अगर आप कभी फ्यूचर में जाते हैं ceat tyre में इंटरव्यू के लिए तो रबड़ कितने टाइप्स की रबड़ की टेक्नोलॉजीज़ क्या क्या हैं, तो वो आप ज़रूर अच्छे से पढ़ के जाएँ। And question ask tyre industry, जो टायर इंडस्ट्रीज़ हैं इंडिया में कौन-कौन सी हैं, तो उनके बारे में थोड़ा सा ज़रूर आप नॉलेज रख के जाएँ, तो उनके बारे में पूछ सकते हैं कि इंडिया में कौन-कौन सी टायर इंडस्ट्रीज़ हैं, ठीक है, उनका प्रोडक्ट को लेकर के पूछ सकती हैं क्वेश्चन। तो इस टाइप ऑफ क्वेश्चन जो पूछा जा चुका है टायर इंडस्ट्रीज़ को लेकर के।
है question ask on computer and additional course knowledge. तो दूसरा जो है को कंप्यूटर नॉलेज को लेकर क्वेश्चन पूछें कि आपको कंप्यूटर में क्या क्या आता है। सपोज आप कहते हैं कि मुझे जो है पावर एम एस ऑफिस जो है अच्छे से आता है मेरे को, ठीक है ना, मैं उस पर अच्छे से काम कर लेता हूँ, पावर पॉइंट वगैरह, एक्सेल वगैरह, इन सब पे अच्छे से काम कर लेता हूँ। सा, साथ में जो आपने कोई डिज़ाइन कोर्स किया हुआ है, सैप का किया हुआ है, या फिर कैटिया किया हुआ है, या फिर फ्यूज़न किया हुआ है, ठीक है ना, या फिर आपने जो है प्रोई किया हुआ है, डिज़ाइन कोर्स जो है जो भी आपने किया है, तो एडिशनल जो भी आपने कोर्स किया कंप्यूटर से रिलेटेड उसको लेकर क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। And next what do you know about the company. आप कंपनी के बारे में पूछ सकते हैं कि आप हमारी कंपनी interview के लिए आए हैं तो आपको कंप्यूटर कंपनी के बारे में जो है क्या नॉलेज है। तो मैं पहले भी आपको बोल चुका हूँ, जिस भी कंपनी में interview के लिए जाते हैं तो उस कंपनी की जो है आप वेबसाइट पर जाकर ज़रूर उस कंपनी की इन्फॉर्मेशन ज़रूर लें कि वो कंपनी कब से है इंडिया में और कब से स्टार्ट हुई है, क्या क्या प्रोडक्ट बनाती हुई आ रही है, स्टार्टिंग में पहले क्या बनाती थी, अब कब और अपनी क्या क्या और प्रोडक्ट बनाने लगी है, एडिशनल क्या क्या मैंने मशीनिंग वो यूज़ करने लगी है, कौन कौन से मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस यूज़ करती है, कौन कौन सी मशीनों का यूज़ करती है, क्या क्या उनके जो प्रोडक्ट्स मार्केट में सेल आउट हैं, क्या क्या प्रोडक्ट्स वो बेचती है, आप फ्यूचर में क्या क्या प्रोडक्ट्स लाने का प्लान कर रही है। तो अगर इनसे इन्फॉर्मेशन जो भी आपको मिलती है वेबसाइट पर उनकी, आप वहाँ से जरूर इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करें। Okay, and next question, why will we hire you in this company. आपको जो है अपनी इस कंपनी में हम क्यों हायर करें, तो एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स, एक पॉजिटिव फीडबैक आपको देना है जिससे कि वो आपको सिलेक्ट करें। तो ये आपका इंडिविजुअल है कि आपको क्या उसमें आंसर अच्छा लगता है वो आपको देना है। तो ये क्वेश्चन जो प्रीवियस टाइम में पूछा जा चुका है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये क्वेश्चन जो है मैंने आपके सामने रखे जो कि प्रीवियस टाइम में जो है आपका एचआर राउंड में जो है पूछे जा चुके हैं। तो मैंने आपके सामने Technical राउंड, HR राउंड, उसका Selection Criteria मैंने आपके सामने रखा। इसके साथ साथ एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप जो है ऑन कैंपस की तैयारी कर रहे हैं, ऑफ कैंपस की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप जो है कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपका जो Technical वाला जो पार्ट है उसके लिए जो है हमारे द्वारा कुछ ई बुक्स लिखी गई हैं, आप उन ई बुक्स को ले सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को बेटर आप कर सकते हैं। जैसे आपके सामने जो है ये सब और ये सभी बुक जो आपको अमेज़न पे मिल जाएंगी, ठीक है ना। और जैसे आपके सामने mechanical competitive mechanical companies technical interview question with explanation ये बुक है, ये ई बुक आप ले सकते हैं। इसमें हमने हंड्रेड क्वेश्चन दिए हैं जो कि प्रीवियस टाइम में Mechanical कोर कंपनीज में इंटरव्यूज में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो ये ई बुक आपको काफ़ी हेल्प करेगी आपकी ऑन कैंपस ऑफ कैंपस की प्लेसमेंट में। ओके, इसके बाद सेकंड जो बुक है आपका DRDO technical interview questions with explanation explanation की ई बुक है। इस ई बुक में आ, हमने डीआरडीओ साइंटिस्ट बी में जो बच्चे डिग्री Mechanical से करते हैं उसके बाद वो डीआरडीओ में साइंटिस्ट बी के लिए टेस्ट देते हैं, उसके बाद interview होता है वहाँ पर उनका, और interview में जो आपको जो सब्जेक्टिव जो नॉलेज है उसको लेकर जो क्वेश्चन पुटअप होते हैं, तो इस ई बुक में हमने टोटल थ्री हंड्रेड क्वेश्चन दिए हैं जो कि आप चाहे डीआरडीओ के साइंटिस्ट भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर किसी ऑन कैंपस की तैयारी कर रहे हैं या ऑफ कैंपस की तैयारी कर रहे हो, तो आप उन 300 क्वेश्चंस को देख सकते हैं जिनको हमने आंसर वगैरह सब उसमें दिए हुए हैं, जिससे कि आप अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से कर सकते हैं, क्योंकि इंटरव्यू में कहीं से भी किसी भी सब्जेक्ट से कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो पहले वाली बुक जो है वो भी आपका जो है टेक्निकल इंटरव्यू को लेकर के, ऑन कैंपस ऑफ कैंपस को लेकर के, और सेकंड बुक भी आप on campus off campus placement में जो है इंटरव्यू को लेकर के आप प्रिपरेशन को लेकर आप तैयार कर सकते हैं टेक्निकल राउंड के लिए। ओके, मशीन डिज़ाइन की आपको मिल जाएगी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बुक, जो कि आप जो भी आप टेक्निकल एग्जाम देने वाले हैं ये, तो उसमें आपका जो एम सी क्वेश्चन जो है आपके लिए आप मशीन डिज़ाइन की बुक आप चूज़ कर सकते हैं। इसमें टोटल 600 क्वेश्चन हमने दिए हुए हैं। इसके साथ साथ आपको थ्योरी ऑफ मशीन की बुक मिल जाएगी, आप इस बुक को भी ले सकते हैं। इसमें टोटल जो है 500 क्वेश्चन दिए हुए हैं। और हाइड्रोलिक एंड हाइड्रोलिक मशीन की हमने ये बुक अभी निकाली है जो कि अमेज़न पे अवेलेबल है, आप इस ई बुक को भी ले सकते हैं। इसमें जो आपका जो मशीनरी वाला जो पार्ट है वो इसमें नहीं है, उससे पहले के जो आपके चैप्टर्स हैं, मशीनरी वाला पार्ट मतलब आपका जैसे पंप हो गया, आपका टर्बाइन हो गया, और आपका उसके साथ साथ जो आपका हाइड्रोलिक मशीन्स हो गई, उनको छोड़ के बाकी सभी टॉपिक्स हमने कवर किया। थ्योरी भी दी है, साथ में थ्योरी के साथ साथ हमने उसके उसके एमसी क्वेश्चंस भी दिए हैं। सपोज जैसे आपका पास्कल लॉ है, तो पास्कल लॉ के जो थ्योरी पार्ट है, डेरिवेशन पार्ट है, पहले हमने वो दिया, फिर हमने आपका पास्कल लॉ के जो इसमें एमसी क्वेश्चन दिए। ऐसे ही मैनोमीटर का टॉपिक है, तो मैनोमीटर के पहले हमने थ्योरी को डिस्कस किया, उसके बाद उसके जो हमने एमसी क्वेश्चन के अंदर दिए हुए, तो आप इस बुक को ले सकते हैं। इसके साथ आपको असिस्टेंट मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर की बुक जो अमेजोन पे मिल जाएगी। और इसका आपका W B M C M S C जो आपका कोलकाता म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन की sub assistant engineer mechanical exam preparation की ये बुक आपको जो है अमेजोन पर आपको मिल जाएगी, आप इस बुक को भी ले सकते हैं। इसके साथ साथ H P C L maintenance technician की बुक आपको मिल जाएगी, H P C L boiler technician की बुक आपको मिल जाएगी, और how to prepare for getting your dream job ये बुक आपको जो है अमेजोन पर मिल जाएगी। अगर आपको कॉलेज में है और अगर आप जो फ्यूचर में अपने ऑन कैंपस की तैयारी करना चाहते हैं तो आप इस बुक को ले सकते हैं। इस ई बुक के माध्यम से आप अपने ऑन कैंपस की तैयारी को अच्छे से आप कर सकते हैं। और इसी की सेम हमने ये इंग्लिश एडिशन है, उसी का जो हमने हिंदी एडिशन भी निकाला हुआ है। जो बच्चे इंग्लिश में अगर नहीं पढ़ना चाहते, हिंदी में पढ़ना चाहते, तो उनके लिए हिंदी एडिशन भी इसका अवेलेबल है। आप हिंदी एडिशन में भी इसको ले सकते हैं, अपनी प्रिपरेशन को बेटर आप कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स जितनी भी ई बुक्स है सब अमेजोन पे अवेलेबल है और हर बुक का हमने डिस्क्रिप्शन वहाँ दिया हुआ है। आप अगर किसी बुक को लेना चाहते हैं आप उसके डिस्क्रिप्शन को आप पढ़ सकते हैं और आपको लगता है आपको बुक लेनी चाहिए, आप उस बुक को ले सकते हैं और अपने प्रिपरेशन को जो है बेटर कर सकते हैं। तो ओके स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। Okay, thank you.